Hello guys, my name is Sanjay Gagiyan. आपके अपने प्लेटफॉर्म Gagiyan classes में आपका तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी जानते हो Real number को हमने स्टार्ट किया हुआ है और Real number में हम जिन्हें जो एक्सरसाइज स्टार्ट कर रखी है 1.4, तो इसके जो रिमेनिंग क्वेश्चन है आज उसको हम कवर करेंगे और इस पूरे चैप्टर को आज हम क्या करेंगे, फिनिश करेंगे, ख़त्म करेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन नंबर सेकंड लेते हैं exercise 1.4 का, जो कि आपकी स्क्रीन पर होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके पास क्या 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 चला है, while write down the decimal expansion of those rational number in question 1 above which have terminating decimal expansion. Question कह के चला है कि आपके पास जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, आपने वहां पे बताया टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग के बारे में। तो जो आपके टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन थे उनको आपको क्या करना है, उनका आपका लॉन्ग डिवीजन मेथड से उसका आपका डेसिमल एक्सपेंशन करना है। लॉन्ग डिवीजन मेथड से यानी कि डिवाइड, जो डिवाइड रूल होता है उसके मेथड से आपको इसका वो क्या करना है, डेसिमल एक्सपेंशन करना है। तो हम लेते हैं अपने टर्मिनेटिंग कौन कौन से थे हमारे। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन था फर्स्ट, फर्स्ट ही हमारा फर्स्ट का फर्स्ट था हमारा टर्मिनेटिंग, जो हमारा कितना था थर्टीन अपॉन के three one two five, thirteen upon के थ्री वन कितना था टू फाइव था। इसका हमें डेसिमल एक्सपेंशन करना है, तो या तो इसका रूल ये है कि 3125 से आप डिवाइड कर दो 13 को और देखो कि इसका डेसिमल के बाद कितने जो है डिजिट आते हैं। लेकिन ये बहुत लेंदी होता है, हम इस मेथड का यूज नहीं करेंगे। हम क्या काम करेंगे, हम करेंगे, हमने पता था 3125 के हमने करे थे तो ये कितना आया था 5 की पावर 6, ये कितना आया था आपके पास 5 की पावर 5, सॉरी ये कितना आया था आपका 5 की पावर 5। जैसे हमने 3125 के जब हम करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा 6 2 5, 5 से करेंगे 1 2 5, 5 से करेंगे 2 5, 5 से करेंगे 5 और 5 से करेंगे 1। तो ये इसके क्या आते हैं प्राइम फैक्टर थे, यानी कि ये 5 कितने टाइम्स है, फाइव, फाइव टाइम्स है, तो हम 5 की पावर को क्या लिख सकते हैं 5। तो ऐसा अब हमें जो है इसमें concept जो लगाना है वो concept क्या लगाना है, concept ये लगाना है कि हमें डिनोमिनेटर को 10 की फॉर्म में लाना है। डिनोमिनेटर को जब 10 की फॉर्म में लाओगे तो आप उसका डेसिमल एक्सपेंशन बड़ी ही आराम से कर सकते हो। कैसे, उसको देखते हैं। तो हम क्या काम करेंगे, हम जो है टेन की फॉर्म में लाने के लिए हम अपनी तरफ से टू की पावर फाइव अपॉन के टू की पावर फाइव से क्या कर देंगे, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। इसके बाद हमारे पास कितना आ जाएगा, हमारे पास जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, थर्टीन इंटू के टू की पावर, टू की पावर फाइव हमारे पास कितना होता है, थर्टी टू अपॉन के ये कितना आ गया, फाइव इंटू टू की पावर कितना आ गया हमारे पास, फाइव। थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन और टू फोर्टी वन अपॉन के फाइव टू ज़ा कितना आ गया टेन, और टेन की पावर कितना आ गया फाइव, टेन की पावर कितना आ गया फाइव। आप सभी जानते हो एक concept होता है टेन की पावर वन की वैल्यू हमारे हमेशा और टेन की पावर टू, या कह सकते हैं टेन की पावर थ्री। टेन की पावर टेन कितना, टेन की पावर वन कितना होता है टेन, टेन की पावर टू कितना होता है हंड्रेड, टेन की पावर थ्री कितना होता है वन थाउजेंड, टेन की पावर फोर कितना होता है टेन थाउजेंड। आप सभी जानते हो। तो यहाँ से हम क्या कंक्लूजन निकालते हैं कि जितनी पावर होगी उतनी ही आपकी क्या आएगी जीरो। यहाँ पे पावर दो है तो दो ही जीरो आई, यहाँ पे पावर तीन है तो तीन जीरो आई, यहाँ पे पावर चार है तो चार जीरो आई। तो इसलिए हमने यहाँ से ये concept निकाला, अगर टेन की पावर फाइव है तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच। और आपको पता है कि अगर नीचे जितनी जीरो होगी डेसिमल उतने डिजिट से पहले आएगा, ये आप सभी जानते हो। तो नीचे पाँच जीरो है तो डेसिमल भी कितने डिजिट से पहला आएगा, फोर वन सिक्स थ्री तीन थ्री, तीन डिजिट ये है, एक अपनी तरफ से जीरो बनाएँगे, एक जीरो बनाएँगे, पॉइंट लगाएँगे यहाँ, तो ये इसका डेसिमल एक्सपेंशन होगा, यही इसका क्या होगा फाइनल आंसर होगा, यही इसका क्या होगा फाइनल आंसर होगा। तो ये तरीका है इन क्वेश्चनों को सोल्व करने का। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इसका सेकंड। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारे पास है, हमारे पास है सेवनटीन अपॉन के एट, सेवनटीन अपॉन के एट। इसका डेसिमल एक्सपेंशन करना है, तो डेसिमल एक्सपेंशन जब हम करेंगे इसका तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, एट के फैक्टर करेंगे तो कितना आ जाएगा टू की पावर थ्री। हमें पता है टेन की फॉर्म में लाना है डिनोमिनेटर को, तो फाइव की पावर थ्री से अपॉन के फाइव की पावर थ्री से हम क्या कर देंगे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई। तो हमारे पास कितना आ जाएगा सेवनटीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, वन ट्वेंटी फाइव। ये कितना आ गया आपके पास, टू इंटू फाइव की पावर कितना आ गया हमारे पास, थ्री। हम कर लेंगे, ये कितना आ गया हमारे पास, मल्टीप्लाई कर लेंगे वन टू फाइव को किसमें करेंगे, वन सेवेंटी में, कितना आ जाएगा thirty five, seven eight five two one. हमारे पास फाइव टू वन और टू, तो हमारे पास कितना आया टू वन टू फाइव अपॉन के टू फाइव से कितना आ गया टेन की power three. Two one two five upon के टेन की पावर थ्री का मतलब क्या है, कितनी जीरो आएगी, थ्री जीरो। तो थ्री जीरो से पहले, थ्री डिजिट से पहले हमारी क्या लग जाएगी, पॉइंट लग जाएगा। तो हमारे पास कितना आ जाएगा टू वन टू फाइव आपका क्या आ जाएगा, डेसिमल एक्सपेंशन आ जाएगा, और यही क्या होगा आपके पास फाइनली आंसर होगा। तो इस तरह हम इस concept के हेल्प से जो है इन क्वेश्चनों को क्या करते हैं, सोल्व करते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो हमारा टर्मिनेटिंग है क्वेश्चन फर्स्ट के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारे पास फोर्थ वाला। हमारे पास कितना देके चला है, फिफ्टीन अपॉन के कितना आ गया हमारे पास, सिक्सटीन हंड्रेड। ये हमारे पास क्वेश्चन है। तो हम क्या काम करेंगे, सिक्सटीन के कर लेंगे फैक्टर, हमारे पास कितने आ जाएंगे, टू एट जा सिक्सटीन, टू से करेंगे फोर टाइम, टू से करेंगे टू टाइम, टू से करेंगे वन टाइम, टू से करेंगे फिफ्टी टाइम, टू से करेंगे ट्वेंटी फाइव टाइम, फाइव से करेंगे फाइव टाइम और फाइव से करेंगे फाइव टाइम। तो हमारे पास one two three four five six, यानी कि टू की पावर सिक्स हम इसे लिख सकते हैं फिफ्टीन अपॉन के टू की पावर सिक्स इंटू के फाइव की पावर टू, ये हम यहाँ पे लिख सकते हैं। हमें पता है टू की पावर तो सिक्स है, टेन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, फाइव की पावर टू अपॉन के फाइव की पावर, सॉरी फाइव की पावर फोर, फाइव की पावर फोर अपॉन के फाइव की पावर फोर से क्या कर देंगे, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, क्योंकि फोर और टू जुड़ के कितना हो जाएगा सिक्स। तो हमारे पास कितना आ गया फिफ्टीन इंटू के फाइव की पावर फोर अपॉन के टू की पावर सिक्स इंटू के फाइव की पावर सिक्स, फिफ्टीन इंटू के सिक्स टू फाइव अपॉन के कितना आ गया टू फाइव से टेन की पावर कितना आ गया सिक्स। इनकी कर लेंगे मल्टीप्लाई, सिक्स टू फाइव की हम करेंगे वन फाइव में कितना आएगा five two three one, five two six, five seven three nine. तो हमारे पास कितना आया nine three seven five. Ten की पावर सिक्स का मतलब क्या होता है six zero, three four five six. तो सिक्स डिजिट, सिक्स डिजिट से पहले क्या आ जाएगी डेसिमल, तो फोर तो ये है ही, nine three seven five two zero अपनी तरफ से मानेंगे, पॉइंट यहाँ लगा देंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा डेसिमल एक्सपेंशन आपका यहाँ पे हो जाएगा point zero zero nine three seven five, ये आपका क्या हो जाएगा डेसिमल आपका एक्सपेंशन हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा हमारे पास, सिक्स, सिक्स क्वेश्चन हमारे पास क्या है, ट्वेंटी थ्री अपॉन के कितना हो जाएगा टू की पावर थ्री इंटू के फाइव की पावर टू। इसका डेसिमल एक्सपेंशन करना है तो हमें पता है ट्वेंटी थ्री हम किसकी मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव की पावर वन अपॉन के टू की पावर थ्री इंटू के फाइव की पावर टू इंटू के फाइव की पावर वन। तो हमारे पास कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री इंटू के फाइव की पावर वन, वन क्या होता है फाइव, ये कितना हो जाएगा टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर थ्री, ये कितना हो जाएगा फाइव वन वन फाइव, ये कितना हो जाएगा टेन की पावर थ्री। तो हम लिख सकते हैं वन वन फाइव अपॉन के टेन की पावर थ्री का मतलब है थ्री जीरो, जीरो को कैंसिल आउट करेंगे तो कितना आ जाएगा पॉइंट वन वन फाइव आपका क्या आ जाएगा डेसिमल एक्सपेंशन आपका आ जाएगा। तो ये होगा आपका फाइनली आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या होगा सिक्स अपॉन के फिफ्टीन, ये तो आप कर सकते हैं, कितना फिफ्टीन से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा point zero four, sorry point four, पंद्रह चौका साठ, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, तो कितना आ जाएगा पॉइंट फोर आपका क्या आ जाएगा फाइनली आंसर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके पास नाइन्थ, नाइन्थ क्वेश्चन हमारे पास क्या होगा थर्टी फाइव अपॉन के कितना हो जाएगा फिफ्टी। तो हम क्या काम करेंगे थर्टी फाइव के फैक्टर कर लेंगे, थर्टी फाइव के फैक्टर कितना हो जाएगा सेवन इंटू के फाइव, और ये कितना आ जाएगा फाइव इंटू के टेन, फाइव से फाइव कैंसिल आउट हुआ तो हमारे पास कितना आ गया सेवन अपॉन के कितना आ गया टेन, एक जीरो है तो एक पॉइंट से यानी कि डिजिट से पहले तो हमारे पास कितना आ गया पॉइंट सेवन आपका डेसिमल एक्सपेंशन आपका आ जाएगा। तो इस तरह हम इन क्वेश्चन को क्या करते हैं सोल्व करते हैं। अब बात करते हैं हम लास्ट का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड। बात करते हैं लास्ट का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड।
जो आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन में क्या क्या चला है, the following real number have decimal expansion on as given below in each case. Decide whether they are rational or not. If they are rational and of the form p by q, where what can you say about the prime factorization of q? Question में क्या क्या चला है कि सिर्फ आपको यही बताना है कि कौन सा इसमें से rational है और कौन सा इसमें से irrational है, ये आपको क्वेश्चन में बताना है। जैसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और पहला क्वेश्चन में हमारे पास क्या देख के चला है, हमारे देख के चला है four three point one two three four five six seven eight nine. ये क्या है, ये हमें बताना है। हमें पता है अगर हम यहाँ से पॉइंट को हटाएँगे तो नीचे इतनी क्या लग जाएगी, जीरो लग जाएगी, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी कि कितनी जीरो आ जाएगी, नौ, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। और आप सभी जानते हो जब इसका फैक्टर करोगे तो इसका फैक्टर हमारा पेयर बनेगा टू इंटू फाइव की पावर का। और आप सभी जानते हो कि हमारा p बाई क्यू, अगर हमारे पास q के जो फैक्टर है वो टू इंटू फाइव के पेयर की पेयर में है तो वो हमारा क्या होगा, वो हमारा होगा टर्मिनेटिंग यानी कि rational number. वो हमारा क्या होगा, टर्मिनेटिंग यानी कि rational number. तो यही हमारा आंसर है कि ये क्या होगा, हमारे पास rational number होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारे पास क्या है, point one two zero, one two double zero, one two triple zero, इस तरह हमारा क्या कर रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो आप सभी जानते हो कि ये हमारा कंटिन्यू चलता जा रहा है, तो इसलिए अगर ये कंटिन्यू चलता जा रहा है तो ये कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास irrational number, क्योंकि ये रुक नहीं रहा है। तो जब जो आपका डेसिमल एक्सपेंशन नहीं रुकता है वो कहलाएगा आपके पास irrational number, वो कहलाएगा आपके पास irrational number. और थर्ड क्वेश्चन आपके पास क्या है, थर्ड क्वेश्चन है आपके पास four three one two three four five six seven eight nine, और इसके ऊपर क्या है आपके पास बार, इसके ऊपर क्या है बार। तो ये आपके पास कौन सा हो जाएगा, ये आपके पास हो जाएगा recurring decimal. ये आपके पास कौन सा हो जाएगा, recurring decimal, क्योंकि क्या है नंबर, इस बार का मतलब क्या होता है, इस बार का मतलब होता है नंबर आपका ये रिपीट होता जा रहा है, तो इसे हम लिख देंगे recurring decimal.
तो गाइज ये थे आपके पास आज जो हम इस एक्सरसाइज को क्या करते हैं, फिनिश करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, और जो हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो करेंगे पॉलिनोमियल यानी कि बहुपद, और उसके concept को देखेंगे और उसके वन बाय वन क्वेश्चन को कवर करेंगे। पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए। टेक केयर, बाय बाय।